कोई कोछ लिखरा था कोई कोछ लिखरा था तो हमने उसको सारे भ्रांतियों को दूर करने के लिए अपने एक सिस्ट से यहां शोद कराया पी-एजडी का काम कराया और पी-एजडी का काम जो होता है उसमें कोई अनथंटिक बात नहीं कह सकते हैं उल्टी सीडी तुक नहीं मार सकते हैं, आपको रेफरेंस देने पड़ते हैं, तो हमने किया पुरानों में परशुराम चरित्र, इस पर वो पीएजडी कराई उसकी, और वो पीएजडी जो थी इतनी popular हुई, क्योंकि दोगों को पता लगा कि authentic चीज, परमानिक चीज जो में हम जान भी लेते हैं, और श्री परशुराम जी के बारे में जानकारी देने के लिए, हमारे पास बहुत उप्युक्त पात्र हैं, उप्युक्त कहें या सर्वप्युक्त कहें, डॉक्टर हीमसिंग सिंहा, हमारे गुरू जी हैं, अनेक बार हम बहुत सी बातों में उनको आपके सामने लाज चुके हैं, विख्यात, विद्वान है हमारे पूरे क्षेत्र के, तो आज मैं अपनी जिग्यासाइं लेकर उनके श्री चरणों में बैठा हूँ, आए उनका स्वागत करते हैं, उनसे बाचित करते हैं, प्रणाम गुरु जी. आज बड़ा पावन दिन है, परशुराम जी का किजैनती है, और परशुराम जी ऐसे अवतार हैं भगवान के, जो इनके पास शास्त्र और शास्त्र दोनों हैं, और कोई ऐसा अवतार नहीं है जिसके पास दोनों चीजे हो. परश्राम जी के पास शास्त्र हैं, क्योंकि शास्त्रों के ग्राता हैं, ब्रह्म ग्यानी हैं, उनके पिता यमदगनी जो रिशी थे, वो बहुत उच्च कोटी के रिश्यों में उनकी गढ़ना है, तो पिता के प्रताप से उन्होंने सारे शास्त्रों का, इसलिए उनकी बग अपनी बगल में सारे शास्त्रों को दबाए रहते हैं, और उनकी मा जो है वो शत्राणी है, शत्राणी भी उस कुल की कन्या है, जो राजा दश्रत का कुल है, एक्षवाकु कुल, और उस कुल की कन्या है, अश्री बड़ी तेजवाली तेजवन्ती है उनकी मा, जो शत्रिय क और मा के उस्तेज के कारण से परश्राम जी शस्त्र भी धारण करते हैं। आपने सारी परश्राम जी की कहानी में देखा होगा कि बड़े बड़े दुष्टों का संगार करने के लिए गए लेकिन कभी सेना साथ में नहीं लिए। राम ने रामन का संगार किया लेकिन बानरों की सेना इतनी बिशाल थी जिसे लेकर के गए। और भी इस तरह हुआ। लेकिन परशुराम जी कभी सेना साथ में लेकर के नहीं गए, परशुराम जी अकेली गए और सारे जितने भी दुष्ट थे उसका उनोंने संगार किया, तो मा का तेज भी उनके अंदर विद्वान है, पिता का तेज भी उनके अंदर विद्वान है, दोनों तेजों को लेकर करके जब वो चलते हैं तो जितने आतताई हैं वो भी काफ जाते हैं और जितने वेद निंदक है क्योंकि वेद उनके पास है वो भी पराजित हो करके उनके चड़नों में गिर पड़ते हैं जो रिशी है उनके पिता जी उनका आपने नाम लिया है तो उनके बारे में कुछ औ पर बताए उनके पिटा जी के बारे में। उनके पिता जी जमदगनी तो बहुत बड़े रिशी थे और रिश्यों में उनकी बहुत उची गर्णा होती है। उनके सामने सारे तप स्था करते थे, यहां जामनी नाम का एक घॉटर था। कोटर था और जम्दगनी रिशी जी थे उनको इतनी साधना और सिद्धी थी कि एक गाय उनके पास थी उस गाय से इतना दूद पराफ्ट कर लीते थे अपनी साधना के द्वारा कि अगर सो महमान भी उनके आ जाए तो उसी गाय से वो कहते थे कि मेरी इदत का सवाल है तो अर्थ तो यह हुआ कि श्री परशूराम जी हां पर हमारे स्थानियां ही रहे हैं कभी न कभी परशूराम जी का अवतार यह उसी शरंख्रा में है जो अवतारों की शरंख्रा मानी जाती है जी वेद में अवतारों का वरनन नहीं है लेकिन वेद में विश्नु का वरनन है वहाँ विश्णु को इस रूप में देखा गया है, कि जो बारह आदित्य हैं, हमारे जो बारह महीने हैं, उसमें सूरिय का अलग-अलग नाम होता है, तो जो बारह महीने में सूरिय का अलग-अलग नाम भी होता है, और अलग-अलग रूप भी होता है उसका, जैसे जेट का जो सूरिय है वो प्रिय नहीं माना जाता है जेट के सूरिय से बचने की कोशिश करते हैं और उसको छोड़ करके जब पूस का महिने आता है तो पूस के महिने में सूरिय जो है वो दिन भी छोटे हो जाते हैं और सूरिय का रूप भी बड़ा प्रिय हो जाता है तो सबसे प्र बारा सूर्य के नाम हैं, उसमें विश्णु सबसे चोटे हैं, लेकिन सबसे त्रीय हैं विश्णु तो जब ये विश्णु सबसे चोटे थे, इन्हों ने विश्णु ने ये देखा कि राक्षस आते हैं और देवताओं का सारा मालबार लूट करे जाते हैं, कारण कि ये वो विद्या के लिहास से बहुत बड़ा होगा, लेकिन कोई अगर गुंडा आ जाया और उसके दो मुखे मार है तो उससे लड़ नहीं सकता, तो यह दुष्ट जो थे सारे राक्षस शारीरिक दुष्टी थे बड़े बलवान थे, तो यह आते थे देवताओं का जो कुछ मा सब्सक्त जो किले जाते थे, इस्त्रियों का भी हरन करके ले जाते थे, तो विश्टू जो सब से छोटे थे देखते रहे कि यह दो, आते हैं, तो विश्टू नहीं कहा कि नहीं, अभ Mackie नहीं नहीं होगा, मैं तपस्या करूँगा, और मैं जो है इनका नाश करूँगा, लिखनु खड़े रुए और सूरीय का चक्र था उसको उन्होंने चक्र बनाके अपने धारण किया और उन्होंने कहा क्梁ड़ कहा के यह हमारा जो कमंडल है ऑश्मिन डेही यसमाकम कंड्य जो हमारा है वो सी के अंदर डाल दो जो तुमारा बनता है तुम ले जाओा मतलब धक्का सा रगा, लेकिन राक्षास मानने वारे तू थे नहीं, उन्होंने का तू कहा से आ गया, सब से छोटा है तू हम से ड़ने आ गया, विष्ण उन्होंने अपना चक्र उठाया और चलाना शुरू किया, राक्षास जो थे वो सारे भाग गये, और जो देवताओं क भाग था और देवताओं को मिल गया, यग में मिलने लगा, जितने रिशी थे, वैदिक रिशी जो थे, बड़े-बड़े, उन्होंने क्या काम किया, कि विष्णु के इस रूप को देख करके, क्योंकि विष्णु वैदिक देवता है, विष्णु के इस रूप को देख कर तो जब भी प्रिस्वी पर धर्म की हानी होगी, बाढ़े असुर अधम अभिमानी, इस प्रिस्वी पर अधम लोग जो हैं, जो धर्म का त्याग करने वाले हैं, वो बढ़ जाएंगे, जादे हो जाएंगे, अभिमानी होगे, और वो क्या करेंगे, उनकी पहचान क्या होगी करें अनीति जाय नहीं वर्नी, वो इतनी अनीति करेंगे, इतना दुराचार करेंगे, इतने गरत काम करेंगे, कि उनका वर्नन करना में मिश्किल हो जाएगा, और उनमें चार चीज़ें जो हैं बड़ी परमुख करेंगे वो, सीधहीं, विप्रधैनू, सुर्धर्नी, चार यह राक्षस की पहचान है, दुष्ट की पहचान है, कि वो चार चीदों का सोचन करता है, पहला सोचन करता है, सीध ही विप्र, जो विद्वान लोग हैं, पहले उनको पकड़ता है, मेरी प्रसंसा में कुछ लिखो, मैं गरत काम भी कर रहा हूं, तो उसके बारे में भी लिखने शुरू कर देते हैं, मुगड़ों ने अपनी प्रसंसा लिखवाई है, दिल्ली शरूबा, उन्होंने का जिए दिल्ली का स्वामी है, जो दिल्ली का स्वामी है, तो सीध ही विप्र, पहले विप्रों का सोचन करते हैं, सब से पहला काम, जितना इंट्रेक्च्छल क्लास है, उस सब को सोचन करते हैं, सीध ही विप्र, फिर धैनू, एनिमल किंग्डम जो है, वो सारी खतम होती चली जाती है, प्रिथ्वी से जब एनिमल किंग्डम खतम हो जाएगी, तो कहां तो खेती के लिए बैल आएंगे, कहां से तुमारे पास और काम करने वाले आए प्रिदेंगे, और एनिमल किंग्डम खतम हो जाएगी, तो सारा बैलेंस भी पिखड़ा जाएगा, एको लोजिकल बैलेंस सारा पिखड़ा जाएगा, तो यह उस एनिमल वेर्थ को भी डिस्ट्रॉय करते हैं, सीध ही विप्र धैनू, धैनू का मतलब गाय नहीं है, तो सारी एनिमल किंग्डम का भी सोचन करते हैं, तो गुरुजी इस तरह से एक जो अतारवाद के शाष्वत जो कारण रहे हैं, उन्ही कारणों के तहरते, भगवान श्री परशूराम जी का भी अवतार हुआ, अच्छा एक तो श्री परशूराम जी को हम जानते हैं, कि व क्षेतरियों का वद्ध किया था, तो वो कौन सा क्षेतर था, और कौन से क्षट्रिय थे वो, जिनका वद्ध हुआ था, तो वो प्लीज बताएं। एक नर्वदा के किनारे एक ऐसे राजा थे जिसको हम सहस्तराइज कहते हैं सो उसकी बहुत पुजाएं थी और सहस्तराइजन, यानि हजार उसकी बुजाएं थी हजार बुजाओं का मतलत है कि वो हजार तरह से लोगों को मारता था बड़ा शोषन करता था, उसको ढूट लिया, उसको ढूट लिया, उसको ढूट लिया और नर्वजा के किनारे वो राज करता था अपना हिंदुस्तान के अंदर आरियों के अदावा, अनारिये लोग भी थे वो नागवंशी कहलाते थे पांच जातियां थी नागों की शेश नाग बासुकी नाग कालिय नाग और ये कौन से थे कश्मीर वा रहे मतलब पांच नागों की बड़ी बड़ी जातियां थी जाटियों की जो कन्याएं थीं वड़ी सुंदर होती थीं, तो वो क्या करता था, नाग जाटियों की कन्याओं को उठवा लेता था अपने हरम में डर्वा दिया है, नागों को मरवा दिया था अब इनको काड़ दो इनको लिवा पकड़ करके लूट ला वो सारा, तो लोग जब चीघने लगे तो परसलाम जी गही हूए थि कहीं तो उनकी मां कहा कि कि तुमारा जो सारा सोछन कर रहा है राजा शट्री का काम क्या है प्रदा की रक्षा करना, और यह शोछन कर रहा है तो कहते है, मैं अपने पुत्र का आवान करती हूं कि वो हुआ आए और आकर के पहले नागों की रक्षा करे। तो उसने आवान किया अपने पुत्र का, बेटे तुम कहां गूम रहे हो, तुम्हारा अवतार ही इसलिए हुआ है, या धर्वियों का नाश करने के लिए, तो जैसा प्राणों के बॉर्णनिया है, कि सारे समुद्र में नर्वदा में तूफान आया, और सारी जहाद, कस्तिय सारी डोलने लगें, लोगों ने कहा, सारी जनता ने कहा, कि अब परशराम आ रहे हैं, अब इसका नाश होना बारा है, खुश हो गई जनता, इतनी वाँ, तो परशराम जी की शक्ति से तो डड़ते थे, तो उसने नागों की रक्षा की जा करके वाँ, ये जो जगें हैं, जो नागपुर है, नागदे है, ये नागों के बंस सारे यहां राजा थे. तो इसका मतलब गुरु जी एक चीज तो इसमें कम से कम हमें साफ होती है, हम तो पर तो क्या गुरु जी जैसा आपने अभी बताया, तो परशुराम जी को उनकी शक्ति का एक तरह से एहसास कराया, जताया, अहवान किया, तो उनकी माता वो कारण बनी. हाँ, उनकी मा जो थी, उन्होंने तो उनका नाम रखा था राम, परशुराम जी का नाम राम था, परशुराम जी ने भगवान शंकर की आराधन की, शंकर की भगवान थे, और भगवान शंकर का सारा तेज ले करके भगवान शंकर ने उनके परसा दिया हो, जब परसा दिय तो उन्होंने जब कहा कि राम पर्शुराम की कहीं पूजा नहीं होती, क्योंकि राम पर्शुराम जी का नाम राम था, जहां राम की पूजा होगी पर्शुराम की आटोमेटिकली हो जाएगी। वो यहां जीतने के लिए इधर का शेत्व जीतने के लिए वो निकले हुए थे, यहां आकर उसने यहां अपना आतंग फैला करके लूट लाट करके जब जाने लगा, तो जम्दगनी उनके आश्रम पर जाकर के रुका, यम्दगनी को यह लगा कि हमारा राजा आया है, कि शेवा करनी चाहिए, तो उन्होंने अपने गव जो थी उसको कहा, अपनी तपस्या से उन्होंने गव को ऐसा बना लिया था, कि सो आदवे भी आ जाएं तो गव उतना दूद दे दे देती थी, तो उन्होंने क्या काम किया, कि गव से अपने प्राडशना की, कि मेरी विज़त का सवाल है, आज इतने लोग आए हुए तो बड़ा दूद दे करके गवने, अब ये जो था, सैस्टार्दम, इसने लोगों को कहा कि ये विशी है, कुटिया के अंदर रहता है, जंगल में इसका वास है, इसके पास इतना दूद कहां से आया, कि तो उसके जो थे सिपाई उन्हों ना जाके कावा, कि जी इसके पास एक गाय है, ऐसी, ये वहां जाता है, बाल्टी बर के दूद लिया आया, फिर बाल्टी बर के लिया आया, उसने का वो गाय तो हमारे पास होने चाहिए, हम राजा हैं, तो उन्होंने का, वो कहना लेगे, मैं गाय नहीं यह घाय में नहीं दे सकता, उसने जबरदस्ती खोल के लिए आओ. तो जब राजा जो होते हैं, भूप उनहोंने का भूप प्रजासन, जब भूप प्रजा को घाने लगता है, असन बना लेता है अपना. तो अब इनको डूटने के लिए आया है इनके पिता जी को, उन्होंने का गव नहीं जा सकती, गव को खोल के ले जाने लगा तो खर गव न भगा भगो दिया उनको, तो उसने का कि किसी तरह से इसको पकड़ करके लाओ, समझे, और पकड़ करके जब ले जाने लगे तो बड उनको उन्हों को मारकर के वराजया जो ता रूट लाटकर चड़ा गया, जिस्तर मार दिया है इनकी माँ आहीं, माँ तो चत्रानी थी, माँ ने इक्षाथी पीटी, बेटा राम तो कहां है, तेरे बाप को उसने से, तो इक्षाथी पीटी, तो पड़ती लेक्ती पीटी, उन्हें सत्रियों का नाश किया, 21 बार नाश करना यह संभव नहीं है, 21 पीडियां पैदा हो, तो कितने बार एक एक पीडि 25-25 साल में पैदा होगी, तो हजारों सार लग जाएंगे, तो 21 राजा ऐसे देखें उन्होंने, कि जो आतताई हैं राजा, उन्होंने 21 राजा को नहीं छोड़ा उन्होंने ऐसा राजा, जो आतताई हो, अब लोग कहते हैं, सारे शत्रियों को मार दिया, सारे शत्रियों को मार तो सूरिय वंसी, राम चंदर जी के वंस को कहा मारा, एक को भी नहीं मारा, गाधी जहां इनकी दाधी थी, विश्वमित्री जी की बहन थी और अन्याय करते थे, दुराचारी थे, पापाचार करते थे, उनको मारा, एककिस लोग को गिना उन्होंने, अपनी मा को गिनाया, कि यही राजा नहीं, बलकि जो भी ऐसा काम कर रहे हैं, मैं सब कानाश कर दूँगा, परशुराम जी ने सब सब बड़ा काम का किया, अपने भुजाओं के आश्रे पर उन्होंने उनका नाश कर दिया, जो आतताई राजा थे, लेकिन उन राजाओं से जो धन मिला, तो परशुराम जी ने कोई आश्रम नहीं बनाया, कहीं आपको परशुराम जी का आश्रम नहीं मिलेगा, क्या किया, कि सारी जितनी संपता आशी जो गलत तरीके से वो ले गए थे, लूट मार की संपती थी, तो उन्होंने भुजवल, भूमी, भूबनकीन, विपुल वार, मही, देवन, दीने, जितने संपता राये थे, वो सारी संपता परशुराम जी ने आज तक एक पैसा अपने पास नहीं रखा, सारी संपता उन लोगों को बाड़ जी जो गरीब थे, परशुराम जी का ही चरित्र है, आप ने जो पीएचडी कराई थी, वो पुराणों में परशुराम जी के कहां कहां उनका वर्णन उसके उपर कराई थी, आप एक ये बताएं कि जैसे हमारे यहां पर दो महा कावे आते हैं, राम जो अलगर रूप हैं, एक रूप तो यह है कि जहां स्वयंवर हो रहा था और सारे राजा आये हुए थे, परशुराम जी वहां पहुंचे, और उन्हों ने कहा कि ये जनक से कहा, कि ये जो धनुस है ये किसने तोड़ा मेरे शिव का, मेरे गुरू का धनुस जो है, रे कि ये धनुस को किसने तोड़ा मुझे बता, और उसको बता जल्दी से विलक करता कि मैं उसे मार दूँ, मेरे गुरू का धनुस तोड़ा, नहीं तो मैं जितने राजा खड़े हैं सबका नाश कर दूँगा, तो तुलसी राश जी ने उसको इस तर इसके लाए है, लेकिन वालमीक ने इस तरह नहीं किया, वालमीक ने किया है कि जब ये जा रहे हैं बरात्रे करके, सीता का वेवा हो गया है, तब परशराम जी ने उनको चुनवती दिये, कि तु धनुस तोड़ करके समझ रहा है कि मैं बड़ा भारी आजमी हूं, मेरे साथ युद्ध कर, क्योंक और वालमीक वरालमीक देखस्ट रहा है तो आप ने उनको जो ऑन चुद्ध करके दिखाए तो आप विश्वास्त हो जाएगा कि वुश्न हो और आप एक ही है। तो राम ने वो चिन्ह दिखाया, क्योंके विर्गु दिखनी वुझी की संतान थे, विर्गु दिख्या हे वे वे वुंसुत थे विर्गु भरवरत खजप кажए उन्होंने विश्नु के लातमारी थी, वो चिन्ह विश्णु की च्छाती बेदा। तो उनोने देखते हैं राम, रमापति कर धन डेव, उनोने का राम कर सी जदी बात, एक वाख कहा उनोने, उनोने का का कर राम उन्र० राम ये जतने दुष्ट्टों का संगार कर दिया said मेरे काम कॉतम हो गया, अब मुझे विश्फास हो गया ज़ी आप आगे हैं मेरे काम को जाके देते हैं, वो शारंग धनुष जो दुष्टों को नाश करने वारा था, वो राम के हाथ में दे दिया, उन्होंने का मेरा काम खतम हो गया, जिन लोगों को नाश मैंने करना था पस्चिम की तरह सारे जितने के, वो टार्गेट पूरा हो गया, अब आगे जो काम है, जो रह गया है, जो इस फिर्थी पर रह गया है, तो उस काम को तुम पूरा करना, ये मेरा शारंग धरुष्टा है, आज के समय में, मभवान शरी परशूराम जी, उनकी अवधारना की, उनकी अवतार्गी, अगर आज के संदर्भ में हम प्रासंगीकता समझना चाहें, और कु कुष्टों का दलन करो, और जो चार चीजे मैंने बताया था, कि चार चीजे हैं जिनका सोचन करते हो, उस सोचन को रोग दू, पहले, विप्र, हमारे यहां का विप्र विचारा कमजोर है, लेकिन पास्चात्य का विष्व जो है, वो कहता है, कि अगर कोई सत्ता को सबसे बड़ा दर होता है, तो वो इंट्मेक्ड तो इंट्लेक्टुल है, क्योंकि klitas सकते हैं, वो इंट्यॉक्ञेजर सकते हैं, राजसच्ट्य को sensitive. सटाय तो पाश्चाथ में विद्वान है उन्होंने चौनओते दीए나라ससता को डिकाट ने चौनोते दि और वेकन पर लाय ups my linking में हो there तो उन्होंने करांतियां करवा दी बड़ी बड़ी फिर एनिमल वेल्थ बड़ी प्रोटेक्शन के लिए उन्हों सारा कर दिया कि एकोलोजिकल बैलन्स को आप अगर खाते भी हो मास तो आपको उस तरह करना पड़ेगा कि इतने परसेंट से जादे आप उनको नहीं कार सकते हरे यका का तो प्रोटेक्टेटिस्टी परदेयों करें बैलैन्स को बनती है बैलन्स को प्र लाहँर से सूधायेध को लुए हिस्झें होने रहे हैं करेंगे जैसे हैंमूर farklı कर दिया को और विउ-जर्व्ण ब्रॉन को कर दियां तो 3 हो तो सबसे जदे जो रहा है तो लेकर गूम रहे हैं सनीचर भीक मांग रहे हैं देवता एक वो काली बनी हुई घूमती है खपर लेकर भीक मांगती है तो देवताओं के नाम पर जितना दुराचार हो रहा है ये सब दुष्ट हैं अंत मैं उन्हों ने का सीधा है विप्रधेन उसुर्ध धरनी पृत्वियो लोग परूटिट करने वाले लोग जो है वो राक्षास बंसके हैं तो पृत्वियों को परूटिट नहीं होने देंगे ये परशराम जी के चारों काम हमने कर रहे हैं और दोस्तों आप सब ही बहुत विद्वान हैं और सब चीजों के जानकार हैं पर हम इतना कहना संकेत रूप में कही जाती थी तो वो जो कहा जाता है उसका मतलब सिर्फ उतना ही नहीं होता था उससे परे भी कुछ होता था तो जब अवतार की बात होती है देवता की बात होती है राक्षास की बात होती है धेनों की बात होती है तो उनके कुछ संकेतिक अर्थ भी रहते और अब संकेति करती हैं कि आज के रोग जो हैं उन्होंने कहा कि जो आदमी में समाज को सुधार रहे हैं और इन-चारों चीजों को रोट रहा हैं एक अवटार ने वही हैं अव्तार व। अंश अवतार है यह दरा पूढ़ने अवतार थे अब अब आप अगर इन चीजों को रोकोगी तो हम कहेंगे कि जिसके अंदर दुराचार को रोकने की शक्ति है और जो विष्णु की तरह चक्र लेकर खड़ा हो सकता है कि मैं दुराचार नहीं होने दूंगा वो विष्णु का अवतार है वो एक परसेंट है तो हम कहेंगे छोट करने के लिए उन्होंने कम से कम जो शोशन हो रहा था देवताओं का उसको दो का उन्होंने तो इस तरह के अवतार भी हम मानेंगे कि आज ही ये लोग भी जो दुराचार से ड़ने की कोशिश कर रहे हैं ये भी भगवान के क्योंकि अगर इनके अंदर विष्णु का आंश ना होता तो ऐसा वो करने में सफल ना होता तो ये सफल नहीं हो सकते दोस्तों से रड़ने के लिए अंत में बस इतना और जानना चाहेंगे कि जैसे आज हमें पता है कि आज जैनती है भगवान श्री परशुराम जी की और आप ये बताएं कि हिंदू पंचांग के हिसाब स ये हमारे पुराने पंचांग के हिसाब से कौन सी तिथी को ये तिवहार होता है ये अक्षे तिर्तिया वैशाक के महिने में जब शुक्र पक्षाता है तो उसके बाद तिर्तिया का तिवहार आता है ये तिर्तिया अक्षे तिर्तिया माने जाती है यानि इस दिन किया कोई भी काम, पुन अक्षै sowas, ये अक्षचतितिया है, तो अक्षच सिर्तिया को परशुराम जी ने अवतार लिया, जनम हुआ और संध्याकाल में उनका जनम हुआ. तो यानि कि जब हम को उनके बारेमे आप श्रम को बात कर रहे हैं, और करें यही समय रहा है जिसको भी दुख है, परेशानी है, विधर्मी जहां पर हैं, तो वहां पर वो परशुराम जी है, और खास्तोर से अगर सत्ता, सत्ता मदांद हो जाए अपने नशे में और जंता का सोशन करने रहे, वहां तो हम परशुराम जी का रूप धारन करके हम यह कहेंगे, कि हम यह परशुराम जी है, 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 परशुराम जी झाल झाल